सभी व्यूअर्स को मेरा हृदय से धन्यवाद। मेरा नाम लवकुश मिश्रा है और मैं एसएसटी पढ़ाता हूँ। आज का हमारा टॉपिक है CBSE का न्यू नोटिफिकेशन। CBSE अपने वेबसाइट पर नए नए नोटिफिकेशंस डालता रहता है क्लास टेंथ, ट्वेल्थ और सभी क्लास के बच्चों के लिए, जिसमें कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट एक नोटिफिकेशन है जो अभी 16 सितंबर 2022 को आया है CBSE की तरफ से। इस नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है? इस नोटिफिकेशन में क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के लिए CBSE ने सैम्पल पेपर्स जारी किए हुए हैं, सैम्पल क्वेश्चन पेपर्स। इन सैम्पल क्वेश्चन पेपर में CBSE के नए पैटर्न के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस डाले गए हैं और ये पूरा का पूरा आपका एक 80 मार्क्स का सैम्पल क्वेश्चन पेपर है। देखिए, जब हम किसी इम्तहान की तैयारी करते हैं तो ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि हम नए नए नोटिफिकेशन से अपडेटेड रहें, क्योंकि जो अपडेटेड है वही सही दिशा में तैयारी कर रहा है। वरना आप जनरली कोई स्मार्टफोन भी यूज़ करते हो तो वो अपडेटेड ही यूज़ करते हो, क्योंकि अपडेटेड सॉफ्टवेयर रहेगा तभी आपका काम अच्छे से हो पाएगा। एक विद्यार्थी को भी अपने जीवन में नई नई जानकारी से अपडेटेड रहना पड़ता है और एक शिक्षक का भी ये दायित्व है कि वो नई नई जानकारी से अपडेटेड रहे और अपने स्टूडेंट्स को नई नई जानकारी से अपडेट करवाता रहे। इसी कड़ी में मैं आज आप सभी के सामने CBSE का एक नोटिफिकेशंस शेयर कर रहा हूं, जो कि 16 सितंबर 2022 को आया है। इसमें दोनों क्लास के Sample Paper के बारे में इंफॉर्मेशन है और मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि कैसे आपको इस नोटिफिकेशन को देखना है और कैसे आपको Sample Paper डाउनलोड करना है CBSE की ऑफिशियल वेबसाइट से। ये पूरा का पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो में जानेंगे और मैं पूरा आपको भी करके दिखाऊंगा, मतलब कैसे आपको करना है, कैसे आपको CBSE की वेबसाइट पे जाना है, कैसे आपको Sample Paper वहां से डाउनलोड करना है और कैसे Sample Paper को पढ़ना है। ये सब चीज़ें हम आपको भी बताएंगे पूरा का पूरा प्रोसेस करके। तो आइए, आपका बिना समय को व्यर्थ किए हुए हम इस पूरे के पूरे प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। CBSE, इस CBSE को टाइप करने के बाद आप CBSE पर क्लिक कर देंगे और जब CBSE पर क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर लिख करके आ रहा है www.cbse.government.in। इसी लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। इस लिंक पर क्लिक करते ही ये CBSE board का ये वाला पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। इस पेज में खूब सारे ऑप्शंस आपको मिलेंगे, मेन वेबसाइट, परीक्षा संगम, सरस, रिजल्ट्स, एकेडमिक वेबसाइट। इसमें आपको एकेडमिक वेबसाइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जब आप एकेडमिक वेबसाइट वाले ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का पेज आपके सामने CBSE का ओपन हो जाएगा। CBSE के ऑफिशियल वेबसाइट में आप इस वाले ऑप्शन पे जब क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये खुल के आ जाएगा नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए। इस नोटिफिकेशन को जो आप डाउनलोड कर लेंगे तो ये नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में ओपन करने का ऑप्शन आएगा। अब इस नोटिफिकेशन को आप ओपन कर लीजिए। इस नोटिफिकेशन को ओपन करते ही ये आपके सामने पूरा का पूरा नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। अब इस नोटिफिकेशन को जब हम जूम करेंगे तो जूम करने के बाद यहाँ पर कुछ लिंक मिलेंगे। इसमें से ये वाला लिंक क्लास टेंथ के लिए है और ये वाला लिंक आपका क्लास ट्वेल्थ के लिए है। हमको क्या करना है, हमको जिस भी क्लास के लिए Sample Paper चाहिए उस क्लास पर क्लिक कर देना है। जैसे मान लीजिए कि मुझे क्लास टेंथ के लिए Sample Paper चाहिए CBSE के, तो मैं क्या करूँगा, मैं क्लास टेंथ वाले लिंक पर क्लिक कर दूंगा और जब मैं इस लिंक पर क्लिक करूंगा तो फिर मेरे पास ऑप्शन आ जाएगा ब्राउज़र में ओपन करने का, तब मैं इसको ओपन कर दूंगा। जब हम इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पर मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। CBSE के सारे सब्जेक्ट्स की पूरी की पूरी लिस्ट आ जाती है। इसमें इंग्लिश है, साइंस है, मैथ्स है, होम साइंस है, कंप्यूटर है। और इसी में हमारे सामने मान लीजिए मैं Social Science पढ़ाता हूँ तो मुझको Social Science का Sample Paper डाउनलोड करना है, तो मैं Social Science वाले ऑप्शन में जाऊँगा और Sample Paper पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करते ही मेरे पास फिर से डाउनलोड का ऑप्शन आएगा। इसमें मैं डाउनलोड वाले ऑप्शन पर टिक कर दूंगा और ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। अब ये मेरे फ़ोन में खुल गया है। ये है आपका CBSE का sample paper, sample question paper social science code zero eight seven class tenth session 2022-23। ये आपका पूरा का पूरा देख लीजिए, मैक्सिमम मार्क्स इसमें 80 है और 3 आवर्स का ये आपका पेपर होगा। इसमें कुछ जनरल इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, ये आप पढ़ लीजिएगा। और देखिए पेपर किस टाइप का है। अब इसमें वन इंटू ट्वेंटी लिखा है, इसमें 20 क्वेश्चंस आपके एम सी क्यू हैं। मैं थोड़ा धीरे-धीरे स्क्रॉल कर रहा हूँ ताकि आपको आराम से इसमें क्वेश्चंस दिख सकें। देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस हैं। आप इस पूरे के पूरे Sample Paper को डाउनलोड करके इन क्वेश्चंस को देख सकते हैं और पढ़ सकते हैं। इसमें देखिए वेरी शॉर्ट आंसर क्वेश्चंस भी हैं, 2 मार्क के 4 क्वेश्चंस हैं। और सेक्शन सी आपका पेपर आपका सेक्शंस में डिवाइडेड है बेसिकली, ए बी सी। इसमें शॉर्ट आंसर बेस्ड क्वेश्चंस है, देखिए 3 मार्क के 5 क्वेश्चंस हैं, 15 मार्क्स का ये हो गया आपका। इसके बाद लॉन्ग आंसर हैं, 5 मार्क्स वाले 4 क्वेश्चंस। फिर केस बेस्ड क्वेश्चंस भी होते हैं, पैराग्राफ होता है, उनके बेसिस पर क्वेश्चंस होते हैं।
Read the source given below and answer the questions that follows. इसमें आपकी केस बेस्ड एबिलिटीज़ देखी जाती हैं। इसके बाद आपका मैप स्किल्स भी आता है, इसीलिए मैंने अपने चैनल पर पहला वीडियो मैप के लिए ही बनाया था। देखिए, इंडियन नेशनल कांग्रेस सेशन का एट दिस प्लेस इन 1920 ये पूछा गया है। The place where Mahatma Gandhi broke salt law, Dandi पूछा गया है। इस तरह से देखिए क्वेश्चंस आते हैं। ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, इसको आप लोग ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि आप इस पैटर्न पे अपनी प्रिपरेशन कर सकें। क्योंकि आप, मुझे पता है कि आप में से बहुत लोगों के स्कूलों में अभी हाफ ईयरली एग्ज़ाम्स भी होंगे, तो उम्मीद है कि आपके स्कूल्स में इसी पैटर्न पर बेस होकर के पेपर आएगा। तो अपनी प्रिपरेशन आप लोग एकदम कमर कस लीजिए और बिल्कुल भी चूकना नहीं है किसी भी हालत में। मेहनत करते रहिए और लेटेस्ट पैटर्न से अपडेट रहिए। मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में भी आपको इस Sample Paper का लिंक दे दूंगा, ताकि जिन बच्चों को ये पूरा प्रोसेस करने में असुविधा हो रही है वो उस लिंक से डायरेक्ट Sample Paper को डाउनलोड कर लें और इतना पूरा प्रोसेस ना करें। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मैंने अपने Telegram Channel का भी लिंक डाल दिया है, जिससे आप लोग मेरे Telegram Channel पर जुड़ सकते हैं। वहाँ पर भी हमने Sample Paper को डाला हुआ है और जनरली मैं वहाँ पर एमसीक्यू की पूरी की पूरी सीरीज़ कराता हूँ और नए नए क्वेश्चंस, नए नए नोट्स और आपके डाउट्स को सुनता हूँ, आपसे कनेक्ट रहता हूँ। तो आप लोग उस Telegram Channel को भी ज्वाइन कर लीजिए। आशा करता हूँ कि आज की जानकारी आपके लिए बहुत ही अच्छी रही होगी और आपको समझ भी आ गई होगी। मैंने प्रयास यही किया है कि मैं बहुत ही सरल और स्पष्ट शब्दों में आपको ये बात समझा सकूं। और आप लोग इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा like करिए, शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और हमारे चैनल को subscribe करिए, ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ आपके आने वाले टॉपिक्स पर बना सकें और आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा ज्ञान दे सकें। और इसी के साथ मैं आपके उज्जवल भविष्य की भगवान जी से कामना करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।